इंगिस से रिलेटेट सभी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें फॉर मोर इन्फॉरमेशन हलो फैंड्स आज हम बात करेंगे आपके क्लास 9 के फर्स चेप्टर के शॉर्ट कोश्टन एंसर के तो आप ये वीडियो पूरा देखिए आपको राजीव प्रकाश्न जो आपकी बुक होती है उससे रिलेटेद मैंने कोशेंज बताए हैं इवन मैंने और बुक से को आप पॉस्ट करके वीडियो को लिख सकते हैं ठीक अब चलते हैं आगे अब देखते हैं questions one by one तो चेप्टर का ना में आपका Tom Sawyer short questionnaire की बात कर रहे हैं पहला जो question उसका मतलब है Tom did not answer when his aunt called out to him मतलब Tom ने उत्तर नहीं दिया जब उसकी आंटी ने मतलब की मौसीन ने उसे बुकारा या बुलाया वेर वाजी वह कहां था वाट वाज इडूइंग और वह क्या कर रहा था मतलब तीन question पुछा गया इसमें कि Tom उत्तर क्यों नहीं दिया और टॉम कहां था और वो क्या कर रहा था तो इसका answer होगा Tom was near the cupboard वो कहां था पहला answer होगा कि वो कबूट यानि आलमारी के पास था Tom was near the cupboard when his aunt called out to him he was eating the jam by stealing it तो कहां था कबूट मैंसर आपको मिल के उसका और वो jam चुरा कर खा रहा था इसलिए उसने आंट को या मौस को कुछ बोला नहीं तो इसका answer हो सकता है थोड़ा आप इसमें और add कर सकते हो so that he did not answer तो यह आप line stealing it के बाद add कर सकते हो कॉमा के बाद जाब full stop लगा है वहाँ कॉमा लगा के लिख सकते हो tom was near the cupboard tom near cupboard के पास खड़ा था या cupboard के पास था when his aunt called out to him जब उसकी अंटी ने उसे पुकारा या बुलाया and he was eating the jam वो jam खा रहा था by stealing it चुरा कर उसे ठेक तो चुरा के खा रहा था गर में तो simple आवास निकालेगा नहीं तो पकडा जाएगा तो यह इसका answer होगा फिर चलते हैं second question पर look behind you auntie shouted tom shouted tom मतलब tom ने चिलाया कि auntie अपने पीछे देखिए look behind you मतलब अपने पीछे देखिए why did tom say so? tom ने ऐसा क्यों कहा? tom ने ऐसा क्यों कहा कि auntie आप पीछे देखिए तो देखते हैं इसका answer क्या होगा? there was nothing behind aunt poly aunt poly की पीछे कुछ नहीं था मतलब tom ने जूर बोला actually aunt poly was about to strike tom with the stick ऐसा क्यों कि actually जो मतलब वास्तविक्ता में जो tom था वो मार खाने वाला था aunt poly की stick से इसको और साधारन भासा हम कहेंगे तो बोलें कि aunt poly was about to strike tom with the stick about to मतलब मतलब है वाला है कोई काम करने वाला है होने वाला है बारिश होने वाली है और पापा आने वाली है तो उस सब के लिए about to का यूज करते हैं लिका actually aunt poly was about to strike tom with the stick तो aunt poly जो थी वो मारने वाली थी अपने stick से tom को so to divert poly's attention तो वह पाली मतलब कि aunt poly का जो attention है जो ध्यान उसको भटकाने के लिए उस नहीं बोला and get time to run away he said to so जैसे उसने कहा और जैसे उसने अपने aunt poly का जो ध्यान था वो भटकाया वहां से runaway मतलब भाग गया तो यह आपका answer हो सकता है इसमें आप improvise out कर सकते हो और आपको मैं बता दे रहा हूं वीडियो देखते हुए कि अगर आपको questions जो questions का answer आपको लग रहा है कि ज्यादा आप foundation मतलगा हो कि मैंने सही लिखा है कि उसने सही लिखा है या उन्होंने सही लिखा है ऐसा question नहीं है आपको जिसका सही लगता है सबने सही लिखाया अलगब अगर teacher ने लिखाया है तो वो सही लिखाया होगा तो क्रिपया करके आप वो देखके answer लिख सकते हो क्यों दिया तो इसका थोड़ा सा लंबा है क्योंकि ये दो कोश्चन है थोड़ा सा लंबा है it is it was necessary to punish tom ये बहुत जरूरी था कि tom को punishment याने की सजा दिया क्योंकि tom was naughty tom बहुत सरारती था and if she don't do that अगर वो ऐसा नहीं करती अगर वो ऐसा मतब punishment नहीं देती tom might be spoiled his future tom अपना career या अपना future क्या करते था बर्बाद कर सकता था क्योंकि देखो चरारती लोग क्या होते हैं अगर उनको सही direction नहीं दी जाए तो वो शरारती लोग कब उड़गे ही करने लगे कब बदमाशी करने लगे वो पता ही चले आपको तो इसलिए हमें नटखत लोग बत्रस नमत्ब बच्चे है तो ठीक है लेकि उन्हेसे इसको पनिश किग तौन को तो उसका बॉली मैड हीं, Why was different on Saturday कि उन्होंने टॉम से कहा कि जाओ तो सड़ड़े को मतलब जी दिन चुट़ी होती है उस दिन जाओ और क्या करो फेंस मतलब जो डिवाल व करो उसकी प्रताएक दिन जाओके की कि कह साधे और जो सटन एन ठीक之前 यौस एक परिश्मेंट क्या थी वाइट वाइट वाष करना तो यह काम करने आपको एक घंटा लग जा तो वैसे कि हैं यहाँ पर टॉम को पूरा लग रहा था अब चलते हैं फोर्थ कोशन पर मतलब कि Tom क्या कर रहा था जब Ben कपड़े जब पुताई कर रहा था जरूरी नहीं है कि आपके questions का answer 25 word में ही हो हो सकता है कि वो 15 से 20 word में हो सकता है हो सकता है वो 30 word में हो या 35 word में तो answer आप अपने एसाफ से लिखें हां कोशिश करें कि वो 30-40 word से उपढ़ना जाए और कोशिश करें कि इसको 20 word यह 15 word से ज्यादा ही लिखें क्योंकि तभी आपको समय मैंता है कि वो answer आपने लिखा है otherwise थोड़ा छोटा लगता है तो देखते हैं इसका answer क्या होगा वें बैड वजवाइट वाइट वाइट वश्टिंग दिपकते हैं तॉ यह लिखें कि दो कि यहां पर छोटा खा रहा था इसको आप और एड़ कर सकते हो कि वो मनी मनखोस हो रहा था कि उसका काम कोई दूसरा कर रहा है तो आप ये भी एड़ करके इसमें लिख सकते हो अपने एंसर में फिफ्थ कोशन है वाट डिट टॉम गेट फ्रॉम हैस फ्रेंड फॉर लेड़ वाइड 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 वाश जो उसके दोस्त थे तो दोस्तों के दारा उसे क्या मिला पुताई करने के बदले मतलब जो सब को उसने चढ़ा दिया कि वह पुताई करोगे तो अच्छा लगे सब्सक्डा टॉम गौट मैनि अधेंग सच एज ट्वाल मारबल टॉम ने काफिछ जीजे पाएं जैसे सच घख सब्सक्राइब जैसे ज्याजेट वहल मारबल बार अ मारबल अदम सोल्जर अदिन शो जयूंस परिंस सोल्जर मतलब कैने मतलब है खिलोना सोल्ट रेकी शीन महल जित से आकार का खिलोना खिलोना होता है न और पीसे सव और और चार और अरज की आधे पार्ड या निकी जब और अजिए कि अपकर पार्स अपने घर में बागते हो वह सब को एकम अपन महलेटा है तो आपका आपको भाईया को दिदी को सब को देते हों थोड़ा मम्मी को वहीं पीस मतलब भाई कहने मतलब है तो लिखा है four pieces of mango from his friend for let them white wash तो यह सब चीजे उसने पाई क्यों पाई क्योंकि उसने एक तरीके से अनुमती दे दी white wash पुताई करने के लिए fence की तो ब्रचे चलाक था और उसने दिमाग लाकर कर भी लिया और काफित चीजे पावी लिए six question देखते हैं why did tom not like the painkiller tom painkiller को like क्यों नहीं करता था या किया whom did he give it to और उसमें वो जो painkiller है किसे दिया तो इसका answer होगा the painkiller had the taste of fire जो painkiller था उसके वो कैसा टेस्ट था उसका टेस्ट क्या था उसका टेस्ट था जलने जैसा मतलब उसको जब ले रहा था तो कुछ जलने जैसा मैसूस हो रहा था so he did not like it तो इसलिए उसको पसंद नहीं था तो पहले question का answer हमें मिल गया तो इसका होगा he give it to a cat who just came into the room तो उसमें एक बिल्ली को डवा दे थी और पेंट कर दे दिया तो अब चलते हैं 7th question पे what effect did the painkiller have on the cat cat पे जो पेल किलर जो दवा टॉम निपलाई उसका आसर क्या हुआ तो उसका आसर होगा तॉम पोर्ट सम्कॉंटिटी ओव पेंट किलर इंट दो अम आउप अफ द गैट तो टॉम ने कुछ जो पेंट किलर के कॉंटिटी है मात्रा उस्तिया लिक्विट था मतलब की तरह रूप पर आप काड़ा पीते और सरवत पीते ओन वैसा तो वो पेंट किलर था जो लिक् यह लगोनव कर देसा थी ने उसके प्रभाव में वो डांस कने लगे यानए कि वो दवा इतना कड़वा था कि वो इच्छो इच्छल कुदने लगी इतना तीख लग रहा था and begin to run here and there और वो दोड़ने लगी इदर उधर वो कई ने लगी कि ₹ ते लगे करए क्या तो ढोड़ेंगा क्योंकि बरदास कि पाथ तो वैसे कि यहां पर भिल भी बर्दास नहीं कर पा रही है और तॉधा तुर्डब की फृशत डोड़ रही है जम्प कर रही तो वही लिकाय कि Tom ने दवा नहीं लिये फिर भी आंट कुसा नहीं थी कूण की बिक 너무 उड़ का क्थ इस आंड रहा आफ एन्गर कीनर पर फकी नॉट पर वह लिकाय कि नहीं लिया फिर भी उसके आट उस पर गुसा नहीं थी क्योंकि because she understood, वो जान गही थी that the painkiller was not beneficial for Tom Tom जो तब खराब थी, उसके सहत के लिए वो अच्छी नहीं थी, not beneficial for Tom as it was even not good for the cat क्योंकि जैसे कि वो एक बिल्ली के लिए के लिए भी वो दवा सही नहीं थी तो कैसे के इंसान के लिए वो दवा यानि कि Tom के लिए वो दवा सही हो सकती है ये बात वो समझ गई और इसलिए वो Tom पे गुसा नहीं थी तो ये आपका जो top 8 question है ये 8 question आपके किसे है राजी प्रकाशन से है और मैंने कुछ और important question बोल सकते हो या कुछ ऐसे question जो आपके दूसरे book से भी होंगे मैं वो भी आपको बता दे रहा हूँ कुछ है एक दूद ज्यादा नहीं एक दो तीन चार question है एक दो तीन जो भी question हो का देखते हैं तो वो देखते हैं बाव Some other questions example How did Aunt Polly plan to punish Tom Aunt Polly ने कैसे plan किया मां टॉम को punish करने का इससे पहले का answer देख लिए हैं क्यों वह छोटा था इसको थोड़ा आजम ब्रॉट किये हैं इसका अगले सटेड़े को हॉलीडे था तो बॉइस वह फ्री टू प्ले और दा टे और जो बॉइस जो लड़के थे सिंपल जो का एरिया में गाहों में दोड़के होते हैं वह उस दिन खेलने के पूरी तयारी अजाद थे और वो खेलने के तयारी कर रहे थे फिर आगे लिखा है ऑन पोली यह जामती थी तो झाथ लाओ टॉंस टुप ले और उन्होंने क्या किया टॉंस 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 इस को विखाए और नों ने को वाल दिवाल थी दिवाई की पताई करने के लिए बोल दिया या कह दिया तो ये है आपका ये पनिश्मेंट उका था कि भाई उसको मैं क्या पूरा दिवाल इसको पुदाय करने की मैं परिश्मेंट दे रहा हूं तो ये उका ये प्लान था अब चलते हैं सेकेंड क्वेशन वाइडी टॉम्स लुक सैडली एड़ दे यासा की उसकी आंट ने उसे वाइड फोर मतब पुताय करने के लिए का था दिवालो पे सेकेंड रिजन दूसरा इसन वाइड वाई पहा था वाई दूसरा इसन ये था कि वह जो जो चार चार्ज वाली थी बहुत उची थी और बहुत चाओड थी मैं आप चाहँ आपकर आपको डाटा नहीं पता है कि लंबाय उसे कि चोड़ाय कितनी थी तो आप वेरी हाई लॉंग ऐसे लिख सकते हो तो इसलिए टॉम बहुत दुखी तरीके से उसने फैंस को देखा तो इसमें आप एक और बात आट कर सकते हैं कि वह संटर डे था तो चुट्टी कर दिन था तो खेलना चाहता था लेकिन आनपोली ने मना कर दिया तो ये भी एक रिजन था कि वह दुखी था ठेक अब चलत आनपोली लवड टॉम वारी मजश। आनपोली टॉम से बहुत प्यार करती थी, जैसे कि वह उसकी मरी हुए बैहन का लेटा था तो इसलिए वह उसका खैयार रखती थी and she brought up with love and care by Polly और उसने क्या किया उन्होंने किस ने लेडी ने अन पॉली ने उसे बड़ा किया with love प्यार के साथ care by Polly और उन्होंने उस किसका Tom का ख्याल रखा किसने Polly ने Tom का और ख्याल रखा फुल स्टॉप जगा आप लिख सकते थे पॉली से पहले वाला and care by वाला तो आप वहां एंड की जगा फुल स्टॉप लगा सकते हो she brought up with love फुल स्टॉप फिल लिख सकते हो he was scared by Polly ही मतलब Tom की बात हो रही है आप इस तरीके से भी लिख सकते हो तो यह है कुछ important questions या कुछ अलग questions जो आप देख सकते हो जो आपको लगेगा कि यह important है exam में एक question इसमें से आ सकता है इस chapter में से तयार रही है इसको ठीक से याद करिए समझिए जानिए और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है आपको लगता है कि इसका answer और लोगों को देना चाहिए तो इस वीडियो को जरूर शेयर करें और लाइक कर दे वीडियो को और साथ में हिंदी explanation भी आपको मिल जाएगा तो आप जरूर वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें आपको बहुत सारी information मिलती जाएंगी अलग-अलग दिन पर अलग-अलग तो वीडियो आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपने पूरा वीडियो दिखा इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो